ऐसे बिल्कुल ये सब निराधार बातें हैं। Ram Rahim को और हनीप्रीत को कोई वीआईपी ट्रीट नहीं दिया जा रहा है। पहले जिस प्रकार से मीडिया के अंदर लगातार हनीप्रीत के बारे में चर्चाएँ हुई, ग्रीवेंसेस कमेटी का चेयरमैन होने के नाते मैं अम्बाला गया था तो पत्रकार साथियों ने मेरे से पूछा तो मैंने खुद कहा, इन सभी जो बातें चल रही इनको हम समाप्त कर देंगे। मैं खुद जेल में गया था और जेल में जाकर खुद मैं कंप्यूटर के ऊपर बैठ कर के मिनट टू मिनट वहाँ से सारी डिटेल निकाल करके मैंने मीडिया को ब्रीफ किया था। चार बजकर उनचास मिनट पर चार लोग, उनकी बहन थी, उनका बहनोई था, उनके भाई थे, चार लोग अंदर आए मुलाकात के लिए और जबकि जेल मैनुअल के हिसाब से 20 मिनट तक मुलाकात बंदी से कर सकते हैं। उन्होंने केवल ऑन रिकॉर्ड है आठ मिनट मुलाकात की और जो उनका कपड़े वगैरह जो सामान देना था वो बैग को इन छानबीन करने के लिए मेरे स्टाफ के केवल तीन मिनट लगे, उन्होंने चेकिंग कराई और एक मिनट वो बाहर चले गए। उसके बावजूद एक लड़की का उसकी तबीयत ख़राब होगी, जेल के बाहर जाकर के लेफ़्ट साइड में पार्क है जहाँ पर आम लोग वेटिंग करते हैं मिलने मुलाकात करने के लिए, उस पार्क में जाकर बैठ जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि इसकी तबीयत ख़राब है, गाड़ी को थोड़ा बाहर से नज़दीक मंगवा दें। वो गाड़ी उस पार्क तक मंगा करके उनको बिठाकर बाहर भेज दिया था। और जिस गाड़ी की चर्चा की गई, मैंने अथॉरिटी जो चंडीगढ़ है हमारी एक से सौ तक नंबर, चौबीस नंबर गाड़ी थी, वो हनीप्रीत के पिता के नाम थी, मैंने क्लियर कर दिया था। सेकेंडली, आपने कहा कि Ram Rahim को अलग से खाना दिया जा रहा है हनीप्रीत को। जेल मैनुअल के हिसाब से जो आम बंदी को खाना है वही खाना उनको दिया जा रहा है, अलग से कोई खाना नहीं दिया जा रहा। इस बात के लिए मैं इंश्योर करता हूँ और मेरे डीजीपी केपी सिंह ने भी मीडिया को बताया है। दूसरा, जैसे कि, कि कहा कि कोई बंदी आकर उसने बाहर आकर के कोई कुछ भी बयान दे सकता है, लेकिन जिस वार्ड के अंदर सुरक्षा वार्ड है अलग से है, और जो आम जो दूसरे बंदी हैं जो उनकी बैरिंग है उसका और उसका बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, आपस में वो नज़दीक मिल भी मिलते भी नहीं है। तो इसलिए इस प्रकार के जो बयान जो जिस बंदी ने कोई जैन नाम का व्यक्ति दिए हैं वो सब निराधार हैं। और जेल मैनुअल के हिसाब से 20 मिनट मुलाकात के लिए मिलते हैं और हफ्ते में एक बार जो मुलाकात होती है तो उसके उसके परिवार के लोग आते हैं, चार भी आ जाते हैं, छः भी आ जाते हैं, तो मैक्सिमम चार लोग ये लगभग अब तक आए हैं। तो उनकी मुलाकात केवल 20 मिनट कराते हैं, एक सेकंड भी ऊपर नहीं कराते।
ये भी कहा जा रहा है कि Ram Rahim से जेल में कोई काम नहीं करवाया जा रहा, सिर्फ कागजों में उसको बागवानी का काम करते दिखाया जा रहा है।
नहीं नहीं, इसके लिए बिल्कुल जो भी कोई बंदी हमारे पास आता है और सज़ा उसको डिक्लेयर होने के बाद हम जेल मैनुअल के हिसाब सबसे काम लेते हैं और काम लेते हैं तो उसका जो नया बंदी हमारे पास आता है तो उसकी 20 रुपये पर डे उसको हम उसका जो काम करते हैं उसका देते हैं। तो वो जो उसके हेड में जमा होगा आपको ऑटोमेटिक पता लग जाएगा उसने काम किया। बगैर काम करे सरकारी हेड में कौन पैसा जमा कराएगा।